हे गाइस, देखो एक पेनी स्टॉक, एक छोटा सा पेनी स्टॉक जिसका शेयर का प्राइस केवल एक रुपये से चलना स्टार्ट हुआ था। कितने से? एक रुपये से चलना स्टार्ट हुआ था और इस कंपनी ने नाइन टू थाउजेंड परसेंट तक का रिटर्न निकाल के दिया। ध्यान से समझिएगा, एक बार और बोलता हूँ, एक रुपये का शेयर जो कि डिविडेंड भी देती थी, ये पेनी स्टॉक है, ठीक है। एक रुपये का शेयर टू थाउजेंड परसेंट से भी ज़्यादा रिटर्न निकाल कर दिया। डिविडेंड भी देती है कंपनी, प्लस डिविडेंड भी देती है। और ये स्टॉक जो है वहाँ से गिर के अभी ये स्टॉक जो है नाइन रुपीज़ के बाजू में देखने को मिल रहा है। कितना? नाइन रुपीज़ के बाजू में देखने को मिल रहा है, नौ रुपये के बाजू में। और यहाँ पर जब ये स्टॉक नौ रुपये के बाजू में देखने को मिल रहा है तो Promoters ने और हिस्सेदारी खरीदना स्टार्ट कर दी। Promoters ने लाखों शेयर, लगभग दो लाख शेयर जो है दो तीन दिन पहले ही खरीदे गए हैं, मतलब कुछ दिन पहले कितना लाखों शेयर खरीदे जा रहे हैं। और यहाँ पर खरीदने वाला कौन है? प्रमोटर। और इतना बड़ा गिरावट के बाद, मतलब एक रुपये के बाद अब ये जो स्टॉक है दोबारा नौ रुपये के बाजू में आ चुका है और आज के डेट में भी ये कंपनी डिविडेंड देता है। देखिए कंपनी के बारे में कुछ बताता हूँ। जब ये कंपनी स्टाब्लिश हुआ था, तो जब ये कंपनी बन रहा था तो ये कंपनी सबसे पहले सीमेंट बनाती थी, सीमेंट। तो जब सीमेंट कंपनी बनाती थी तो कंपनी को लगा कि भाई सीमेंट से ज़्यादा जो है मतलब एग्रो प्रोडक्ट में ज़्यादा बेनिफिट देखने को मिलेगा। उसके साथ जो ये कंपनी फूड मतलब जैसे कि राइस हो जाएगा, वीट हो जाएगा और भी बहुत सारे मतलब जो है ब्रिवरेज वगैरह आपको देखने को मिल जाएंगे। तो ये जो है बासमती राइस वगैरह हो जाएगा, इस सारी चीज़ों पर ये कंपनी जो है फोकस करना स्टार्ट कर रही है। और इनका जो हंड्रेड परसेंट रेवेन्यू आता है ना वो इंडिया से ही आता है। हंड्रेड परसेंट जो रेवेन्यू आता है वो इंडिया से ही आता है। और ये कंपनी कोशिश कर रहे हैं नए प्लांट लगाने के लिए, नए प्लांट लगाना चाहती है ये कंपनी ताकि ये अपने जो, जो इनकी कैपेसिटी है इनको बढ़ा पाए। मतलब हंड्रेड मैट्रिक टन अगर मान लेते हैं कि हर महीने ये मान लेते हैं कि चावल का ये जो भी है इनका एक कैपेसिटी है, तो भाई ये इनको हंड्रेड से टू हंड्रेड मैट्रिक टन करना चाहते हैं। एग्जाम्पल मैं आपको बोल रहा हूँ न्यू प्लांट लगाकर। और ये जो है बिजनेस इनका ये थोड़ा अच्छा चल रहा है। साथ में 2022 में कंपनी ने Bonus भी दिया था वन इस टू वन का, मतलब कि अगर आपके पास 100 शेयर हैं तो और एक्स्ट्रा आपके पास डबल, आपका शेयर डबल हो जाएंगे। जितने भी आपने क्वांटिटी खरीद रखे होंगे आपका शेयर डबल हो जाएगा। और कंपनी ने स्प्लिट नहीं यहाँ पर Bonus दिया है। Bonus का मतलब कंपनी अपने रिजर्व को इस्तेमाल कर रही है कंपनी को बेनिफिट देने के लिए। स्प्लिट का मतलब कंपनी अपने फेस वैल्यू को इस्तेमाल कर रही है केवल चीज़ों को डिवाइड करने के लिए। कंपनी जो है नया प्लांट लगाना चाहती है। नया प्लांट लगा के कंपनी करना क्या चाहती है, यहाँ पर जो ऑनलाइन ग्रोसरी डिलीवरी प्लेटफॉर्म होता है वहाँ पर कंपनी अपने आप को डोमिनेट करना चाहती है। एमओयू कंपनी ने कर रखा है, किसके साथ? गवर्नमेंट ऑफ गुजरात के साथ यहाँ पर कर रखा है। वो भी किसके लिए प्रपोजल दिया गया था, ये मैन्युफैक्चरिंग ऑफ यहाँ पर देख सकते हो ग्रेन बेस्ड इथेनॉल वगैरह के लिए। किसके लिए? एथेनॉल वगैरह के लिए यहाँ पर दिया गया था। और कंपनी बोल रही है कि इथेनॉल के प्रोडक्शन से हम three thousand five hundred crore, three thousand five hundred crore तक का जो है हम यहाँ पर ये कर लेंगे, रेवेन्यू जनरेट, जनरेट कर लेंगे। और, और भी मतलब कंपनी जो आगे आने वाले दिनों में अगर 3500 करोड़ का ये जो, जिस तरीके से रेवेन्यू बोलो सेल्स बोलो अगर जनरेट कर लेती है तो ये कंपनी का प्रॉफिट बहुत ज़्यादा बढ़ चुका होगा, क्योंकि ये बहुत छोटा कंपनी है। और इसके लिए जो कंपनी ने टारगेट दिया है 2024 सेकेंड क्वार्टर आपको बताया जा रहा है। तो क्या आप मतलब कंपनी ने जो टारगेट सेट किया है आप उसके साथ अगर सहमत हैं, आपको लगता है कि नहीं भाई मैं 2024 तक बिना कुछ किए पेशेंस रख सकता हूँ, तो भाई आप ऐसे कंपनी में ध्यान रख सकते हैं। ज़्यादातर जो कंपनी है होटल, रेस्टोरेंट, कैफ़े में अपना माल सप्लाई करती है और गवर्नमेंट के साथ भी कंपनी जो है टाइप करके कुछ बड़ा काम करना चाहती है। और थोड़ा बहुत फंडामेंटल की नज़र से अगर आप देखना चाहोगे तो कंपनी का Market कैप केवल 903 करोड़ का है, मतलब कंपनी बहुत छोटी है। साथ में कंपनी का डिविडेंड 0.04%। लोग बोलेंगे सर मैंने देखिए कंपनी ऑलरेडी इतनी छोटी है और उसके साथ साथ return on capital employed, return on equity देखिए 38%, 36%। इससे इस, इसका मतलब क्या होता है रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड, मतलब कि आपको एफडी पे कितना मिलता है, return on FD, same return on FD, तो वहाँ कितना मिलता है 5% मिलता है। 1 लाख का है तो 5% आपको मिला, मतलब फाइव थाउजेंड रुपीज़ आपको बेनिफिट होता है। तो वही बताता है return on capital employed, company जो है आपके कैपिटल पे कितना गेन कर रही है, समझ रहे हो। इस तरीके से हम बोल सकते हैं कि ग्रॉस, ये ग्रॉस है, उसके बाद यहाँ से नेट निकलता है और यही चीज़ आपको बेनिफिट मिलता है। तो देख लीजिए thirty eight percent, thirty six percent कुछ ज़्यादा अच्छा होता है। अच्छी खबर क्या है कि कंपनी अपना डेट भी कम कर रही है, डेट भी कम कर रही है, 80% से ज़्यादा आप लोगों को सी ए जी आर निकाल के देती है, कंपाउंड एनुअल ग्रोथ रेट पिछले 5 सालों से। और कंपनी जो है एफ एम सी जी के लिए कंपनी काम कर रही है। कंपनी का नाम है Mishtann food limited. Mishtann food limited केवल 9 रुपये के बाजू में चल रहा है ये। ये देखिए बताया जा रहा है जब ये दो रुपये एक रुपये से चलना स्टार्ट किया था तो इसने 2000% से भी ज़्यादा रिटर्न निकाल के दिया। अब वो ऑल टाइम हाई से ये स्टॉक देखो कितना गिरा हुआ है, ऑल टाइम हाई से ये जो स्टॉक है 74% गिरा हुआ है। और यहाँ पर ही जो Promoters लाखों शेयर खरीदना स्टार्ट कर रहे हैं। कंपनी के क्वार्टर रिजल्ट पे एक बार नज़र डालिए, आपको पता चलेगा। कंपनी के ये है क्वार्टर रिजल्ट, देख सकते हो। ये आपको बताया जा रहा है क्वार्टर रिजल्ट। अब क्वार्टर रिजल्ट में देख लीजिए तो इसका प्रॉफिट हर बार बढ़ता जा रहा है। ये आपको बताया जा रहा है रेवेन्यू, यहाँ देख सकते हो रेवेन्यू बताया जा रहा है, और ये आपको बताया जा रहा है नेट इनकम। देख लीजिए दोनों इंक्रीज होता जा रहा है। सितंबर 2021 में आप नेट इनकम देख लीजिए और आज के डेट में यहाँ पर देख लीजिए, आपको पता चल जाएगा कि कितना इंक्रीज हुआ है। ये यहाँ पर देख सकते हो नेट इनकम बताया गया sixty four, sixty four million आप समझ सकते हो। और यहाँ पर जो आपको देखने को मिल रहा है वो 110 आपको बताया जा रहा है, देख सकते हो। तो ये कितना ज़्यादा इंक्रीज हो रहा है आप खुद ही देख लीजिए यहाँ पर। मतलब आप समझ सकते हो कि इनका प्रॉफिट जो है डबल हो चुका है, एक तरीके से डबल हो चुका है। इनका जो प्रॉफिट है वो डबल हो चुका है पिछले एक साल में। तो कंपनी ने काफ़ी अच्छा क्वार्टर रिजल्ट भी दिया है। यहाँ पर आपको बताया जा रहा है promoter raise stake in small cap stock आपको बताया जा रहा है। छोटी सी कंपनी में देखिए एडवर्टाइजमेंट आ गया, यहाँ पर आपको बताया जा रहा है जो 500% से भी ज़्यादा रिटर्न निकाल के दिया पिछले 4 सालों में। क्या ये स्टॉक आपके पास है? नीचे देखिए, नीचे आपको कंपनी का नाम बताया जाएगा। यहाँ पर देख सकते हो promoter of the small cap company Mishtann food limited has raised his stake in company बताया गया that has given multi bagger return in the last few year. काफ़ी अच्छा रिटर्न निकाल के दिया। कितना, कितना खरीदा गया है भाई वो बताइए। यहाँ पर, यहाँ पर बताया जाएगा आपको, यहाँ पर देखिए बताया जा रहा है ये जो डील हुआ है ओपन Market में, ये जो डील हुआ है Promoters ने जो डायरेक्टली खरीदा है एवरेज प्राइस 9.09% बताया गया है, देख सकते हो एवरेज प्राइस 09.09 मतलब 9 रुपये के वैल्यू में खरीदा गया है यहाँ पर।
यहाँ पर आपको बताया जा रहा है कि Promoters ने दो लाख शेयर खरीदे हैं। कितना? दो लाख शेयर खरीदा गया है। यहाँ देखिए नीचे में, मतलब ये Promoters ने खरीदा है। किसने खरीदा है? ये Promoters ने खरीदा है। तो अब ये Promoters को लग रहा है कि भाई बहुत ज़्यादा अट्रैक्टिव है तो Promoters ने खरीद लिया। अब देखो जिसको सही नहीं लगता वो नहीं खरीद रहा है करके मैं आपको खरीदने और बेचने नहीं बोल रहा हूँ, समझने के लिए बोल रहा हूँ कि Promoters खरीद रहे हैं यहाँ पर। अब वो, वो भी 90% की गिरावट के बाद, हालांकि 2024 में जो ये कंपनी बड़ा करने वाली है, इनका जो थ्री थाउजेंड फोर थाउजेंड करोड़ का जो ये रेवेन्यू अचीव करने वाले हैं, ये भी उनका 2024 का टारगेट है। तो वो भी आप आपको देखने को मिल जाएगा 2023 के बाद जो है 2023 में बजट में बहुत सारे अनाउंसमेंट आपको देखने को मिल जाएंगे, एथेनॉल से रिलेटेड आपको देखने को मिल जाएंगे, तो वहाँ पर भी कंपनी के लिए गुड न्यूज़ आ सकती है। तो कंपनी के बारे में और ज़्यादा जानकारी लीजिए और ज़्यादा समझने की कोशिश कीजिए। ये मैंने आपको एक छोटी सी चीज़ बताया है जो खबर आई है, और डिटेल में बताने की कोशिश करूंगा नेक्स्ट वीडियो में। और अगर आप स्टॉक Market में नए हो तो अपना डीमेट अकाउंट एंजल में ओपन कर सकते हो, जहां पर आपका डीमेट अकाउंट बिल्कुल फ्री, डिलीवरी चार्जेस फ्री, केवल ट्वेंटी रुपीज़ लगता है, वो भी इंट्राडे में। डिस्क्रिप्शन में लिंक है, मिनटों में जाकर अपना डीमेट अकाउंट वगैरह ओपन कर सकते हैं बिल्कुल फ्री में।